बांगलादेश में तखता पलड के बाद कट्टर पंथी हावी है यूनुस सरकार लाचार है आरोप लग रहे हैं कि यूनुस जो हैं कट्टर पंथियों के इशारे पर काम कर रहे हैं अब यूनुस की तरफ से देखें शेख हसीना को लेकर एक बड़ा बयान दिया गया है क्या बयान उनकी तरफ से दिया गया है और इसको क्या चल रहा है बांगलादेश में वाक्मोस रिपोर्ट की ज़रे बताते हैं बांगलादेश का अस्तित्व है तो सिब भारत की वज़ा से बांगलादेश जिसके निर्मान में भारत की बड़ी भूमिका रखी बांगलादेश जो भारत की उंगली पकड़ कर आगे बढ़ा अब वही बांगलादेश भारत को आखे दिखा रहा है वही बांगलादेश भारत को बताने के हिमाकत कर रहा है कि भारत को क्या करना चाहिए और क्या नहीं तक दापलच होते ही बांगलादेश की सरकार के सुर्वदल गए है अंत्रिम सरकार के प्रमुक मुहमद यूरूस ने बयान देते हुए कहा कि शेख हसीना का भारत में रहते हुए राजनितिक टिपडी करना एक आम मित्रता पूर इशारा है अगर भारत शेख हसीना को तब तक रखना चाता है जब तक बांगलादेश उसे वापस नहीं चाता तो शर्ट ये होगी कि शेख हसीना को चुप रहना होगा मतलब साफ है शेख हसीना की देश चोड़ते ही कटरफंथी समर्थित सरकार आते ही बांगलादेश के हाउ भाव बदल चुके हैं मौमद यूनूस अब भारत को मित्रता के पैमानी सिखा रहे हैं उस भारत को जिसने बांगलादेश को चलना सिखाया इतना ही नहीं शेख हसीना की वापसी को लेकर यूनूस ने बयान दिया हम शेख हसीना की वापसी चाहते हैं ताकि बांगलादेश के साथ न्याय हो सके शेख हसीना पर मुकदमा चलना चाहिए हसीना जब तक भारत में है तब तक चुप रहे मुहम्मद यूरूस इंसाफ और न्याई की बात कर रहे है और खुद के देश में बांगलादेशी हिंदू को प्रतारित किया जा रहा है खुलना में इश निंदा के आरूप में भीड ने एक हिंदू लड़के पर कुरूर हमला किया भीड ने लड़के को पुलिस से चीन लिया पायूत कार्याले के अंदर उस पर हमला किया बताया जा रहा है कि कंभीर हालात में सेरत ये जुदाल में इलाज जारी है हिंदूओं पर हमलों के मामले में यूनूस ने आखों में बट्टीवान रखी है इसलिए भारत में संतों का आख्रोश बढ़ता जा रहा है हिंदू संगट्शनों ने ग्रेमंत्रिय मिश्या से मुलाकार कर बांगलादेश के हिंदूओं के समर्थर में कदम उच्छाने की मांग के हिंदू को बचानी के लिए जल्द कुछ करना होगा क्योंकि यूनूस प्रिशासन तो अब बांगलादेश में हिंदू अफ़सरों की लिस्ट बन मा रहा है ताकि उन्हें अलग थलग किया जा सके क्या इससे पता चलता है कि यूनूस के चेहरे से जिहादी नकाब उतर चुका है विर रिपोर्ट रिपाप्लिक भार तो ये बांगलादेश में आपने देखा कि इस वक्त क्या हालात बने हुए खबरों में आगे बढ़ते हूं और आपको तीन तस्वीरें हम दिखाएंगे जहाँ पर देखिए एक खबर सामने आए वुनलोवा की शहर की जहाँ पर आग लगे तो ये आपको दिखाए वुज्लोवा की तस्वीरेंप दिखाएंगे बिल्कुल और कैमिकल प्लांट में आग लगी है अमारिका की ओहियों में कैलिफोनिया में आप देखी किस कदर आग का तांडव इन तस्वीरों में देखने को मिल सकता है जंगल में आग लग गई है कहीं प्लास्टिक फैक्टरी में आग लगी है दरसल जो प्लास्टिक फैक्टरी की तस्वीरा पहली वाली देख रहे हैं वो रूस की वुजलोवा की है लेकिन इस आग लगने के पीछे मुखे तोर पर वज़ा क्या रही वो सामने नहीं आई है र और ऐसे में कौन-कौन इसकी चपेट में आया, ये बड़ी खबर है, देखिए आपको बता रहे हैं, अगर रूस की वुजलोबा की बात करें तो प्लास्टिक फैक्टरी में भीशन आग लग गई, तुला रीजन में फैक्टरी में रखे, ओल टेंकर तक पहुच गई, करीब 1500 स्क्वार मीटर तक आग फैल चुकी है, आग बुजाने की कोशिश लगातार की जा रहे हैं, मिल्कुल और दूसरी तस्वीर अमेरिका की ओहियों से, एक कैमिकल प्लांट में भ्यांकर आग लग गई, और प्लांट में फसे करीब 100 लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गय यह गनियों मत रही, उधर अक्रोन इलाके में भी कैमिकल प्लांट में आग लग गई, इसकी तस्वीर आपको लगातार हम दिखा रहे हैं, और कडी मिशकत के बाद आग पर काबू पाया कि कैलिफोनिया के जंगल में भ्यांकर आग लग गई है, तो यह तस्वीर आपको द इंकाउंटर क्यों किया गया, क्योंकि इस पूरे मामले को लेकर प्यांकर हम देख रहे हैं, जमकर राजनीती की जा रही है, बयान बाजी तेज होते वे नज़र आ रहे हैं, इसकी तरफ से क्या कुछ कहा गया और मामला क्या है, रिपोर्ट आप देखे है, यूपी के सुल आते हैं और कहते हैं कि बीजेपी राज में अपराधियों का अमरत काल चल रहा है, लेकिन योगी की पुलिस एक्शन में जुटती है और फिर आरोपियों की धर पकड़ हो या इंकाउंटर दोनों कर दिया जाता है, मुटभेड में मुख्य आरोपी मंगेश या दो मारा ज जाता है तो अखिलेश के सुर बदल जाते हैं, वो इस एंकाउंटर का जाती करण करने लग जाते हैं, अखिलेश के सुर कैसे बदले, वो देखिये कि जब डकैती हुई तो उन्होंने कहा कि बीजेपी राज में फ्रष्टाचार और अपराध की जुगलबंदी हैं, तो ज रूपी का एंकाउंटर हो गया, तो भी योगी सरकार दोशी, ये तो सियासत का उसूल है, खास कर सपा की, तभी तो योगी और अखिलेश में चाहें एंकाउंटर हो या बुल्डोजर टक कर हो ही जाती है, बुल्डोजर जैसी छमता और देड़ प्रतिक्या जिसमें हो वह ही बुल्डोजर चला सकता है, दंगायों के सामने नाक रगड़ने वाले लोग, बुल्डोजर के सामने वैसे पस्त हो जाएंगे, बुल्डोजर में दिमाग नहीं होता है, स्टेरिंग होता है उसने, स्टेरिंग से चलता है बुल्डोजर, उत्तरप्रजिस की जनता कब कि किस का स्टेरिंग बदल दे या दिल्ली वाले कब किस का स्टेरिंग बदल दें देगे एंकाउंच और इस पूरे मामले को लेकर आप कैसे राजनीती हो रही है वो लगाता रहा है बिल्कुल और सवाल बढ़ा है कि जातीवाद का एंकाउंटर कब होगा इनी खबरों के साथ जाग उठा भारत में फिल्हाल इतना ही रोगना होगा एक छोड़े सब्रेक के लिए कहिमत जाई एक खबरों का सिलसला रिपब्लिक भारत पर लगातार जारी है